Hello students, welcome back to my channel SUSHMITA SV। आपका मेरे चैनल पे बहुत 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 स्वागत है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 10 fire and ice poem. Fire and ice poem एक बहुत ही स्वीट सा, एक बहुत ही अच्छा Poem है एंड इसको भी जो है ना, अ, रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी ने लिखा है। फर्स्ट Poem हमने पढ़ा था डस्ट ऑफ स्नो Poem और उसके भी पोएट कौन थे? Robert Frost. And fire and ice poem के भी पोएट जो हैं वो कौन है? Robert Frost. तो आज हम इस Poem को देखने वाले हैं। मैं इस Poem को पूरे बहुत अच्छे से आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। आप लोगों को इसका, उम, सारा जो इस Poem के ज़रिए पोएट क्या बताना चाहते हैं मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी। तो इसके पहले जो भी मेरे चैनल पे नए आए हैं वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, एंड आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप उसको लाइक ज़रूर करें एंड एंड तक वीडियो पे बने रहे ताकि आपको सभी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आए। ठीक है, तो आइए सबसे पहले जो है ना Poem को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे Poem में क्या है? Some says the world will end in fire, some say in ice. कुछ लोग क्या कहते हैं, कुछ लोगों का ऐसा मानना है कि वर्ल्ड जो है वो किससे एंड होगा? Fire से। Fire मीन्स क्या होता है? आग। तो कुछ लोगों का ऐसा लाइक कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि वर्ल्ड जो है वो क्या होगा? Fire से मतलब ख़त्म हो जाएगी, आग लग जाएगी पूरे, अ, लाइक अर्थ पे, दुनिया पे, और क्या हो जाएगा, हमारा जो पृथ्वी है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन कुछ लोग सम, कुछ लोग कह, ऐसा कहते हैं कि आइस से ख़त्म होगा। ठीक है, आइसेज आ जाएंगे एंड उससे क्या होगी, पूरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। From what I have tasted of desire I hold with those who favour fire. ठीक है, यहाँ पे पोएट क्या कह रहे हैं, फर्स्ट स्टैंजा में पोएट क्या कह रहे हैं को कि उनको ऐसा लगता है कि Fire से जो है ना कि, अ, दुनिया ख़त्म हो जाएगी। फर्स्ट स्टैंजा में उनका ये कहना है। कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि Fire से दुनिया ख़त्म होगी, कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि आइस से दुनिया ख़त्म हो जाएगी, वर्ल्ड ख़त्म हो जाएगा। बट पोएट ऐसा फील करते हैं कि क्या होगा, Fire से ही जो वर्ल्ड है वो ख़त्म हो जाएगी। यहाँ पे जो है ना पोएट का, अ, लाइक Fire and Ice से मतलब असली वाली लाइक असली मतलब क्या है, सिर्फ Fire and Ice ही नहीं है, आग और आइसेज ही नहीं है। ठीक है, यहाँ पे Fire से एक ह्यूमन बींग्स के डिज़ायर को दिखाया गया है, एक ह्यूमन बींग के डिज़ायर को बताया गया है कि आज के डेट पे है ना कि डिज़ायर लाइक लोगों का डिज़ायर बहुत ज़्यादा हो जाता है।
लाइक क्या है ना कि अगर हमारी एक विश पूरी होती है तो हम सोचते हैं अरे वो और होना चाहिए। अगर अगर हमारे पास फिफ्टी थाउजेंड है तो हम क्या सोचते हैं अरे मेरे पास सिक्सटी थाउजेंड होना चाहिए, और होता तो कितना। तो डिज़ायर जो है, लोगों की डिज़ायर जो है दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही है। लोग अपने डिज़ायर के चलते क्या कर रहे हैं, जंगलों को साफ़ करते जा रहे हैं। अभी क्या हो रहा है कि लोग जंगलों को देखिएगा साफ़ करते जा रहे हैं, वहाँ पे बड़े बड़े बिल्डिंग्स, छोटे छोटे घर अब लोगों को पसंद नहीं आ रहे हैं, बड़े बड़े घर बनाते जा रहे हैं, ठीक है, जिससे अभी क्या हो रहा है, नेचर को लाइक बहुत ही नुकसान पहुंच रहा, अर्थ को जो है ना बहुत ही नुकसान पहुंचा रहे हैं लोग। तो पोएट का यहाँ पे ऐसा मानना है कि लोगों के डिज़ायर से, fire in the sense desire, human beings के डिज़ायर से जो है ना दुनिया क्या होने वाली है, ख़त्म हो जाएगी, उनको ऐसा लगता है, ठीक है। एंड आइस का मतलब क्या होगा, आइसेस, ठीक है। दूसरे स्टैंजा पे जब वो बात करते हैं तो दूसरे स्टैंजा पे वो ये कहते हैं कि आइस से भी जो है ना उनको ऐसा लगता है दूसरे स्टैंजा पे कि अगर दोबारा पृथ्वी जो है, अगर वर्ल्ड जो है ख़त्म होगी तो उसका कारण क्या होगा, आइस होगा। आइस का मतलब, Fire का तो मैंने आपको बताया कि Fire मीन्स क्या है, human beings desire, but ice का क्या मतलब है, सेकंड मतलब क्या होगा, आइस का मतलब तो आइसेस बर्फ जो भी है, लेकिन सेकंड इसका मतलब क्या हो जाएगा, हेट। क्या हो जाएगा, हेट, हेटरेट, लोगों का नफरत, एक दूसरे से जो नफरत करना, ठीक है, ये सब के कारण क्या होगी दुनिया, अगर सेकंड टाइम अगर दुनिया मतलब ख़त्म होती है तो इसका रीज़न क्या होगा, हेटरेट, हेट, ठीक है, नफरत की वजह से। यहाँ क्या है ना कि इंसान, लाइक इंसान ही इंसान का दुश्मन है। यहाँ लोग सिर्फ अपना भला सोचते हैं। इस दुनिया में अभी अभी के डेट पे आप देखोगे लोग सिर्फ अपना भला सोचते हैं, दूसरे का वो भला नहीं सोचते। अपने भले के लिए वो लोगों को कुछ भी बोल सकते हैं, अच्छा बुरा गलत बिहेवियर करते हैं। तो यहाँ पे सेकंड जो स्टैंजा है, सेकंड स्टैंजा पे पोएट ये बोलना चाहते हैं, देखिए, but if it had to perish twice, I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. तो यहाँ पे जो है ना पोएट सेकंड स्टैंजा में ये बोलना चाह रहे हैं कि हेट जो है, मैं हेट के बारे में भी लाइक I know, वो जानते हैं इनफ, उनको पता है इतना कि हेट जो है, हेटरेट जो है, उससे भी दुनिया क्या हो सकती है, ख़त्म हो सकती है, क्योंकि लोगों का लोगों से आज के डेट पे नफ़रत बहुत ज़्यादा है। लोग लोगों का भला नहीं देख सकते। ऊपर मन से कोई भी आपको बोलेगा हाँ हाँ बहुत अच्छा बहुत अच्छा, तुम बहुत अच्छा करी हो, बट वो अंदर से ही आपके बारे में ही वो मतलब क्या गलत सोच रहा है, इसका अच्छा नहीं होना चाहिए, कैसे इसका अच्छा हो रहा है, इस टाइप से, ठीक है। To say that for destruction ice is also great, मतलब जो लाइक आइस से भी जो है ना, ये आइस भी बहुत लाइक ग्रेट ऐसा है कि आइस से भी दुनिया जो है ख़त्म हो सकती है। सफाइस मीन्स सफिशिएंट, सफिशिएंट मतलब आइस भी सफिशिएंट है दुनिया को ख़त्म करने के लिए, ठीक है। तो फर्स्ट स्टैंजा में पोएट का क्या मानना है कि Fire, Fire मीन्स आग, और उसी का दूसरा रूप क्या है, Fire का ही दूसरा चीज़ क्या हो जाता है, Fire का दूसरा चीज़ है ह्यूमन डिज़ायर। ह्यूमन के डिज़ायर से, फर्स्ट स्टैंजा में ऐसा लग रहा है पोएट को कि ह्यूमन के डिज़ायर से ही दुनिया क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि ह्यूमन का डिज़ायर आज के डेट पे बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। लोग अपने डिज़ायर के चलते जो है, अभी देखिए पहले की अपेक्षा, जैसे पहले थी कि मौसम, लाइक मौसम के अनुसार हर चीज़ होता था, गर्मी के मौसम में आपको गर्मी लगती थी बट इतनी भी ज़्यादा नहीं होती थी। बट अभी आप देखिए लोगों ने क्या किया है, पेड़ पौधे काट गिराए, कहीं पे भी आपको बहुत कम ऐसे लगे मिलेंगे जहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं, घर ही घर बना रहे हैं, लेकिन पेड़ पौधा नहीं लगाते हैं। पेड़ पौधे की, फॉरेस्ट की कटाई हो जा रही है, जिससे क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी बढ़ रही है, ठीक है। तो यही सब रीज़न के कारण, ये जो डिज़ायर है, लोगों के डिज़ायर के कारण ही ऐसा पोएट यहाँ पे कह रहे हैं Poem में कि लोगों के डिज़ायर के कारण क्या होगी, दुनिया ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और सेकेंड स्टैंजा में क्या बोल रहे हैं पोएट कि अगर दूसरी बार वर्ल्ड का लाइक वर्ल्ड अगर ख़त्म होती है तो दूसरी बार किसके कारण होगी, आइस के कारण, मीन्स हेट्रेड के कारण। लोगों का जो लोगों से नफ़रत है, लोग जो लोगों से नफ़रत करते हैं, मतलब लाइक लोगों का बुरा सोचते, कभी भी वो भला नहीं सोचते, सिर्फ अपना भला सोचते और अपने भले के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो सेकेंड स्टैंजा में पोएट यही कहना चाहते हैं कि अगर सेकेंड बार अगर दुनिया दोबारा अगर ख़त्म होती है तो वो आइस की वजह से ख़त्म होगी, हेट्रेड के लाइक हेट्रेड के वजह से जो है दुनिया ख़त्म हो जाएगी। तो ये बहुत ही प्यारा सा रॉबर्ट फ्रॉस्ट का Poem है। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को कहीं पे भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स पे ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें, ताकि मुझे भी पता चले कि आपको कहाँ पे डाउट है। एंड नेक्स्ट वीडियो में आ, मैं आप लोगों के लिए लेकर के आने वाली हूँ Fire and Ice का ही Objective Questions। मैं बहुत अच्छे से Fire and Ice का Objective Question and Subjective Questions आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो मेरे चैनल पे बने रहें, जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए मेरे वीडियो को अगर आप लोगों को पसंद आ रही है मेरी मेहनत। तो आज के लिए इतना ही।